नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नए वीडियो के अंदर में। आज हम करने वाले हैं डेमो किस चीज़ का, तो ये है हमारा प्रोडक्ट जिसका नाम है एटॉमी डिश वॉश लिक्विड। अब ये आप देखोगे यहाँ लिखा हुआ है नेचुरल, अगर आपको दिख रहा होगा तो यहाँ नेचुरल लिखा हुआ है। इसके अंदर आप वेजिटेबल्स भी धो सकते हो, फ्रूट्स भी धो सकते हो, साथ ही साथ बर्तन भी धो सकते हो। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है नेचुरल एक्सट्रैक्ट, यानी नेचुरल एक्सट्रैक्शन है। जो भी इसके अंदर केमिकल्स भी लिखे हुए नाम जो है केमिकल्स के, वो प्लांट बेस्ड एक्सट्रैक्शन है, प्लांट के डंडियों से निकाला हुआ एक्सट्रैक्शन है। उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है प्लांट बेस्ड लिखा हुआ है, ये देख सकते हो आप। उसके बाद लिखा हुआ है इसमें हाइपो एलर्जिक, ठीक है जी। तो ये है Atomy dish wash liquid detergent. यहाँ लिखा हुआ है eco friendly plant based detergent. मेरे ख्याल से आपको दिख पा रहा होगा ये ये एक लीटर का बॉटल है। ये एक लीटर का बॉटल कैसे यूज़ करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलो चालू करते हैं। तो मेरे को लगा पहले लगने वाला है ये, ये रख रहा हूँ यहाँ। साथ ही साथ लगने वाले दो खाली बाउल्स ये रख रहा हूँ यहाँ। थोड़ा सा कैमरा मैं नीचे कर रहा हूँ ताकि आपको दिखने में, ठीक है जी। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है हमको। दोनों में मैंने पानी ऐड कर दिया। अब हमको इसमें डालना है डिश वॉश, ठीक है। देखिएगा बहुत छोटा सा एक बूंद, यानी वन ड्रॉप मैं डाल रहा हूं इसके अंदर में, और इसको मिक्स करूंगा।
इसको पैक कर दिया, इसकी हमको ज़रूरत नहीं है, इसको मैं यहाँ रख देता हूँ, ठीक है। अब ये जो है हमारा प्लेन वाटर है, ये एटॉमी का डिश डिटर्जेंट मिक्स करा हुआ वाटर है। अब हम करने वाले एक्सपेरिमेंट, तो मैंने इसके लिए लिया हूँ ये दो ब्रोकली, जिसको हम ब्रोकली कहते हैं। आप देख सकते हैं अभी ये ब्रोकली कैसे दिख रही है, इसके ऊपर पूरा वाइट वाइट है, जो बोल सकते हैं हम फर्टिलाइज़र का जो यूज़ होता है, फर्टिलाइज़र भी इसके ऊपर है पूरा पूरा। अब इसको हमको साफ करना है, ठीक है। तो मैं पहले एक सादे पानी में भी ले रहा हूँ और साथ ही साथ दोनों पानी में मैं इसको घोल रहा हूँ। थोड़ा सा टाइम लगेगा धोने को इसको। सेम टाइम पे दोनों चीज़ों पे मैं इसको मिक्स कर रहा हूँ, धो रहा हूँ इट मीन्स. और प्लांट बेस होने के कारण यह डिटर्जेंट हमको कोई हानिकारक नहीं है सेहत के लिए, हर्बल है, इस कारण हम इसको यूज़ कर सकते हैं आ, हमारे रोज़मर्रा के जीवन के अंदर में। वैसे भी बहुत सारे केमिकल्स वाली चीज़ें हम अभी खा रहे हैं फर्टिलाइज़र यूज़ करने करके, जिसमें फर्टिलाइज़र यूज़ होता है, क्योंकि किसान भाइयों को भी कोई गलती नहीं है, अन्नदाता जो हमारे हैं, क्योंकि विदाउट फर्टिलाइज़र वो भी उगा नहीं पाएंगे। देखिए डिफरेंस आपके सामने, ये देखिए जिसको मैंने सिर्फ प्लांट बेस्ड डिटर्जेंट में धोया हूँ, ये कैसा ग्रीन हो चुका है पूरा पूरा, इसके ऊपर का पूरा डस्ट फर्टिलाइज़र पूरा रिमूव हो चुका है। जो नेचुरल कलर होता है ब्रोकली का वो दिख रहा हूँ आपको, और इसको भी कंपेयर करके देख लीजिए आप, ये कैसा दिख रहा है इस, इस कंपेयर टू ये, ये ग्रीन है और ये जैसा था पहले वैसा ही है, ठीक है जी। ये पहली चीज़ हो गई, इसको मैं थोड़ा सा अलग रख देता हूँ ताकि ये बाद में घर में यूज़ भी होगा। अब हम बात करते हैं ग्रेप्स की।
ये ग्रेप्स हैं, रेड ग्रेप्स, इसी पानी में हम धोएंगे दोनों ग्रेप्स को। एक सादा पानी, एक एटॉमी का डिटर्जेंट का पानी। इसके ऊपर नॉर्मली ग्रेप्स के ऊपर में वैक्स लगाया जाता है चमक चमकाने के लिए वगैरह, तो ये रिमूव हो जाता है वैक्स भी इसका। थोड़ा सा इसको ऐसा मैश करना, है ना, थोड़ा सा ऐसा रब करना पड़ेगा, मैश गलत शब्द था, रब करना पड़ेगा आपको जैसा नॉर्मल पानी में करते हैं। और इसके बाद आप इसको रनिंग टाइप में भी धो सकते हो, ठीक है जी। डिफरेंस आपके सामने देख सकते हैं आप, ये कैसा दिख रहा है रेड ग्रेप्स और ये वाला ग्रेप्स जो नॉर्मल पानी में धोया। इसके ऊपर का वैक्स और जो भी बाकी चीज़ें होंगी इसके ऊपर में फर्टिलाइज़र्स वगैरह, वो रिमूव हो चुका है। आप खुद देख सकते हो, आपके सामने लाइव कर रहा हूँ मैं ये चीज़। इसको तो मैं वापस यहीं रख देता हूँ। अभी मैंने लिया हूँ ग्रीन ग्रेप्स, ठीक है जी, जो हमारे यहाँ नॉर्मल मिल जाते हैं। अब ग्रीन ग्रेप्स के ऊपर भी करके देखते हैं। थोड़ा सा रब करना पड़ेगा आपको। देख सकते हैं आपके सामने फ़र्क है। ये कैसा ग्रीन, थोड़ा सा ज़्यादा ग्रीनिश हो चुका है और ये नॉर्मल पानी का, दोनों फ़र्क आपके सामने दिख रहे हैं। अब हम हमारी जो फूल गोभी बोलते हैं कैलीफ्लावर, इसके ऊपर करते हैं। इंग्लिश गोभी पे तो हमने कर लिए, लेकिन रोज़ हम इंग्लिश गोभी तो खाते नहीं है। बहुत से लोगों को इंग्लिश गोभी का टेस्ट भी पसंद नहीं है। वैसे ब्रोकली सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है, तो हम करेंगे हमारे गोभी के ऊपर में। रोज़ आती है हमारे यहाँ सब्जी में ये। आप नेट पे भी बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे आपको इसके, सिर्फ वहाँ का पैकिंग डिफरेंट है, यानी जो शेप है बॉटल का वो वर्टिकल है शेप, बाकी डिटर्जेंट सेम है।
ये देखिए आपके सामने फ़र्क है, इसमें चमक आ गई है। इसका जो भी कुछ था, आप फिर से एक बार मैं दिखा देता हूँ आपको। थोड़ा सा ऐसा ये कर लीजिए इसको। हम नॉर्मली घर में कैसे करते हैं, धोते हैं जब सब्जियाँ, ठीक है जी। इसको पानी से धो रहा हूँ मैं, और बाद में इसको सादे जो टैप होता है, नल होता है अपना, उसके सादे पानी में भी इसको धो लेना है। आपके सामने फ़र्क है, ये फूल गोभी कैसे चमक रही है, ये सादे पानी में धो धोए हम लोगों ने, इसके ऊपर का अभी तक कुछ जो भी होगा इसके ऊपर में लगा हुआ वो कुछ निकला नहीं है। इट मीन्स फर्टिलाइज़र वगैरह जो इसका फर्टिलाइज़र भी रिमूव हो चुका है। फ़र्क आपको समझ में आएगा जब आप ये खुद यूज़ करोगे। अब हम करके देखते हैं। दो शिमला मिर्च लिया हूँ मैंने, इस लिक्विड को तीन सर्टिफिकेट्स भी मिले हुए। एक तो कोरिया का सर्टिफिकेट है, कोरिया का ही प्रोडक्ट है तो कोरिया का सर्टिफिकेट मिला हुआ है। साथ ही साथ कोरिया के पीएम ने भी इसको सर्टिफिकेट दिया हुआ है, और एशिया में एक एग्जीबिशन होता है उसमें भी इसको बेस्ट अवार्ड मिला हुआ है। तो देखिएगा, बहुत ज़्यादा चीज़ टाइम नहीं लगा मुझे आपके सामने इसको करने को। ये देख सकते हैं आप, इसमें क्या चमक आ गई है, और ये देखिए जो सादे पानी में धोया तो इसके इट मीन्स इसके ऊपर का जो भी चीज़ होती है ना, हमारी जो सब्जियां होती है, नेचुरली जो कलर होता है सब्जियों का वो आ जाता है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर में। अब मैं ले रहा हूँ करेले, दो करेले लिया हूँ, एक सादे पानी में, एक हमारे डिश डिटर्जेंट वाले पानी में डालूंगा। कोई भी सब्जी हम धो सकते हैं इसके अंदर में। इवन हम हमारी लीफी वेजिटेबल्स भी इसके अंदर धो सकते हैं। लीफी वेजिटेबल्स मैंने लाया नहीं हूँ, लेकिन लीफी वेजिटेबल्स भी पूरा जो ग्रीनिश कलर होता है ओरिजिनल, वो कलर आ जाता है लीफी वेजिटेबल्स में भी। ठीक है जी, आप देख सकते हैं आपके सामने फ़र्क है, ये कैसा ग्रीन ग्रीन हो गया है और ये देखिए कैसा है। आपके सामने लिया हूँ मैंने, कोई नई चीज़ नहीं कर रहा हूँ, कोई जादू नहीं है। अब हम लेने वाले दो भट्टा, पहले ही देख दिखा देता हूँ आपको कलर कैसा है।
डाइनिंग टेबल का सेट लिया हूँ मैंने, ये दो बर्तन ख़राब हो गए, बहुत बुरी डांट पड़ेंगी मेरे को। देखिए आपके सामने चेंज है, डिफरेंट है। देखिए इसके ऊपर का कैसा हो गया और ये कैसा है, ठीक है। ये थोड़ा सा आपको, लेकिन इसके बाद भी, इस पानी में धोने के बाद भी एक नॉर्मल पानी में आपको धोना है इसको, ठीक है जी। इसके बाद हम लेंगे जो रोज़मर्रा हमारे घर में लगता है, टमाटर। एक ही साथ बहुत सारी सब्जियां दिखा दिया आपको मैंने, फ्रूट्स भी दिखा दिया, सब्जियां भी दिखा दिया। आप बोलते कि भाई सिर्फ ब्रोकली दिखाया या फ्रूट्स के अंदर में सिर्फ लाल वाले ग्रेप्स ही दिखाया, रेड ग्रेप्स, ऐसा नहीं है। मैंने आपको ग्रीन ग्रेप्स भी दिखाया, ब्रोकली भी दिखाया, फूल गोभी भी दिखाया, टमाटर भी दिखा रहा हूँ, ठीक है जी, बैगन भी दिखाया। ये देखिए आपके सामने फ़र्क है, इसमें कुछ भी नहीं है चमक। इसका जो था थोड़ा सा आप इसको हाथ भी लगाओगे तो समझ में आएगा आपको, इसमें थोड़ा सा इसके अंदर जो है चिपचिपापना जो होता है नॉर्मल वाला वो है, इसके अंदर का वो भी निकल चुका है। तो डिफरेंट आपके सामने है, डिफरेंस, सॉरी डिफरेंट नहीं डिफरेंस। अब हम करने वाले टिंडा, दो टिंडे लिया हूँ मैंने, ढेमस, मराठी में ढेमस कहते हैं हम लोग इसको। अच्छी सब्जी नहीं लगती मुझे, लेकिन क्या करें, लाना पड़ता है। ये देखिए जी, टिंडे में भी फ़र्क आपके सामने ही है, ये कैसा हो गया टिंडा और ये कैसा है, सब आपके सामने ही है, आपके सामने ही कर रहा हूँ मैं। अब करने वाले हम तुरई, जिसको कहते हैं चिकनी तुरई। ये पूरी धो नहीं पाऊंगा मेरे ख्याल से मैं, तो एक सामने वाला पोर्शन ही लूँगा। सिर्फ वन ड्रॉप डाला हूँ मैंने इसके अंदर में, ठीक है। पानी अंदाज़ा कितना होगा आप देख सकते हैं, एक सौ दो सौ एम एल पकड़ लो मोटा मोटा।
ये देखिए इसका भी चेंज आपके सामने, ये कैसा है और इसका कलर चेंज हो चुका है, जो ओरिजिनल कलर होता है वो आ चुका है आपके सामने। ये भी देखिए पीछे का कलर कैसा था और ये कलर कैसा हो गया, ठीक है जी। ये तो हमने कर लिए। अब थोड़ा सा तेज बनाने के लिए मिर्ची भी लगती है घर में खाना बनाते तो मिर्ची को भी देख लेते हैं जी। मैं बहुत सारी सब्जियां लाने वाला था डेमो के लिए, लेकिन डेमो बहुत बड़ा हो जाता था इसलिए लाया नहीं। बहुत तेज़ है मिर्ची, हाथ चलन चलन देंगे। ये देखिए ये मिर्ची और ये मिर्ची, ये भी मैंने पानी से धोया हूँ, ये भी ये डिटर्जेंट से धोया हूँ। इसमें देखिए कैसा हरापन आ गया चुका है, जो नेचुरल कलर है मिर्ची का उभर कर आ चुका है बॉस, आप देख सकते हो आपके सामने फ़र्क है। अब आखिरी लूँगा मैं चुकंदर, बीटरूट बोलते हैं इसको। थोड़ी इधर उधर की आवाज़ें आ रही होंगी आज के वीडियो में। दिवाली का माहौल चालू है, सब आजू बाजू के घर में कुछ बनना वनना चालू होगा, तो इस तरह से बर्तन की आवाज़ आ रही होंगी, तो उसके लिए मैं सॉरी कहूँगा। घर पे वीडियो बनाता हूँ मैं, थोड़ा सा रोड भी चलता हुआ रोड है तो ट्रैफिक की भी आवाज़ें आती रहती हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा उसको। बाकी तो जानकारी जो देना है वो मैं आप ही को दे ही रहा हूँ। ये देखिए जी फ़र्क आपके सामने, ये बीट ये बीट दोनों बीटरूट है, ये और ये दोनों फ़र्क आपके सामने है, ठीक है। तो हमारे शरीर से हम आ, थोड़ा सा कैमरा में ऊपर करवा लूँ, फिर हम बात करते हैं। तो दोस्तों, इस टॉक्सिन्स को जिसको हम पेस्टिसाइड्स कहते हैं, जो हमारे देश के किसान, हमारे अन्नदाता उसको यूज़ करते हैं, क्योंकि उसके बगैर उनकी फसल नहीं हो सकती। आज के दौर में यूज़ करना ही पड़ेगा, उसके सिवा उनकी फसल नहीं हो सकती। आखिर उनका भी पेट है, उनका भी परिवार है, और पूरे देश को हमारा अन्नदाता ही प्रोवाइड करवाता है हर चीज़। तो ये चीज़ उनको भी करनी पड़ेगी, पेस्टिसाइड यूज़ करने पड़ेंगे, क्योंकि विदाउट पेस्टिसाइड्स अगर बनाना चाहे तो उस चीज़ को आने को थोड़ा सा और समय लगेगा, जागरूक जागरूक होना पड़ेगा लोगों को। उसके बाद ही धीरे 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 विदाउट पेस्टिसाइड्स वाली भी चीज़ें हमको मिलेंगी। तो अभी हम पेस्टिसाइड्स जो यूज़ हुआ है हमारे खानों के अंदर में, it means जो हम खाना खा रहे, सब्जियां खा रहे, फ्रूट्स खा रहे, या फिर फ्रूट्स के ऊपर में एक लेयर होता है वैक्स का चमकाने के लिए, ये सब लेयर हम निकाल सकते हैं, हम खा सकते हैं ऐसा ताज़ा जैसा एक्चुअल था फ्रूट, उसको हम कंज्यूम कर पाएंगे। सिर्फ उसके लिए एक ही शर्त है दोस्तों, इसको यूज़ करना पड़ेगा। इसको यूज़ करना है ना Atomy dish wash dish washing liquid detergent, जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स धोने में भी काम आता है। साथ ही साथ आ, आ, इससे आप दूर रख सकते हो आने वाले रोगों को। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप, बहुत सारे रोग होते हैं, cancer, heart attack, BP, low BP, high BP, इन सबको दूर रखना चाहते हैं क्या अपने जीवन से, या नहीं आपकी इच्छा नहीं है कि मैं इन सब रोगों से मुक्त हूँ। ये आपको डिसाइड करना है, ये मैं डिसाइड करने वाला कोई नहीं होता। या आपको खुद को डिसाइड करना पड़ेगा कि आप इन रोगों से अपने शरीर को, अपने परिवार को दूर रखना चाहते हैं क्या। अगर दूर रखना चाहते तो आज से ही अपनाइए इसको, डिश वॉश लिक्विड डिटर्जेंट। अब इसको यूज़ करने का तरीका बता देता हूँ आपको। ये एक लीटर की बॉटल है, बारह सौ रुपये एम आर पी है, ठीक है जी, वीडियो मत काटिएगा। बारह सौ रुपये एम आर पी बताया हूँ मैंने, इसको यूज़ करने का तरीका नहीं बताया। तो इसको लेना है आपको एक लीटर बॉटल, एक लीटर बॉटल आती है एक लीटर की पानी की, उस पानी में पानी भरना है बॉटल के अंदर में आपको, और इसको डालना है point sixty seven M L, zero point sixty seven M L, एक लीटर बॉटल पानी के अंदर, और फिर उसको मिक्स कर लेना है। तो आपका पॉइंट सिक्सटी सेवन एम एल ये डिटर्जेंट लिक्विड लेना है और एक लीटर पानी लेना है, तो आपका एक लीटर, एक लीटर का लिक्विड तैयार हो जाएगा। उस लिक्विड में आप रोज के बर्तन धो सकते हो। आपके घर में जो बर्तन आते रोज धो धुलते उनको आप धो सकते हो, वो भी हंड्रेड परसेंट नेचुरल इंग्रेडिएंट के साथ में। तो इसके हिसाब से कितना लीटर बनेगा आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा, चौदह सौ बयानवे लीटर समथिंग बनेगा। तो मेरे ख्याल से ये बारह सौ रुपये आपको मैंने अब कैलकुलेशन करूँ तो दो साल के ऊपर भी चल सकता है, तो एक साल के ऊपर डेफिनेटली आपको ये चलेगा लिक्विड, आप ख़त्म नहीं कर पाएंगे एक साल के अंदर में, क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है। तो इसीलिए हमको एक लीटर पानी के अंदर में point sixty seven M L mix करना है, उसको डाइल्यूट करना है और वो पानी हमको यूज़ करना है हमारे बर्तन धोने के लिए। आपके सामने मैंने किया हूँ, इसके अंदर सिर्फ एक ड्रॉप डाला हूँ। एक ड्रॉप से हमारे यानी ये पानी के अंदर जो मैंने पानी यूज़ किया था इसमें सिर्फ एक ड्रॉप डाला हूँ और एक ड्रॉप के अंदर में हमारे फ्रूट्स और फल साफ हो गए। तो हमारे जीवन से अगर रोगों को दूर रखना है तो इस चीज़ को हमको अपनाना पड़ेगा। अब लगभग 80 से 90 पैसे इसका एक लीटर बॉटल का खर्चा आएगा। एक लीटर बॉटल के अंदर में आप अस्सी पैसे के अंदर में आप अपने जीवन से बहुत सारी चीज़ों को, रोगों को दूर कर पाओगे। इट मीन्स ऐसे नहीं कि आपको रोग, बीमारी ही नहीं होंगी किसी को, लेकिन जो बीमारियां जो हम केमिकल लगे हुए फल फ्रूट खाकर हमको होती है, हमारे बच्चों को तकलीफ होती है, उससे आप दूर रह सकते हो। 80 पैसे पर लीटर कॉस्ट गिरेगा, 80 से 85 पैसे। कैलकुलेशन कैसा है वो आप खुद कर लीजिएगा। आपको मैंने बताया एक लीटर पानी के अंदर में 67 ग्राम एम एल ये डालना है आपको और एक लीटर आपका डिटर्जेंट तैयार होगा। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में नई चीज़ के साथ। लेकिन नाम जाते जाते आपको मेरा नाम बता देता हूँ। मेरा नाम है समीर शरद देशकर, नागपुर सिटी में रहता हूँ। अगर आपको चाहिए डिटर्जेंट तो मुझे से कांटेक्ट कीजिएगा। मेरा नंबर है nine three two five three nine eight nine two six. तो धन्यवाद, फिर मिलेंगे नए वीडियो में। नमस्कार।